हैलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माइ चैनल, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे सौन बर्ण मालाओं को इंगलिस में कैसे लिखते हैं, यह साड़े सौन बर्ण मालाओं को अंग्रेजी में लिखना सीखेंगे, इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा इसे सीखने के बाद आपको अंग्रेजी बोलना और लिखने में आसानी होगी क्योंकि यह इंग्लिस सीखने का सबसे फर्स्ट और बेसिक स्टेप है तो चलिए इसे इंग्लिस में लिखते हैं पहला स्वर्ण वर्ण है अ, अ की कोई मात्रा नहीं होती है अ को इंग्लिस में लिखते हैं ए, अ की कोई मात्रा नहीं होती है अ को इंग्लिस में ए लिखेंगे अगला स्वर है आ, आ की मात्रा होती है इसे वर्ण के आगे लिखा जाता है, इसका अंग्रेजी होता है डवल ए, क्योंकि जब आ बोलते हैं, तो इसमें हम आ को दो बार प्रनाउंस या उच्चारन करते हैं इसलिए इसका इंग्लिस लिखेंगे डवल ए अगला वर्ण है इ, इसे छोटी इ भी कहते हैं, इसकी मात्रा होती है इ, इसे वर्ण के पीछे की तरफ लिखते हैं, इसे अंग्रेजी में लिखेंगे आई इ को क्या लिखेंगे, आई, इसे वर्ण के पीछे लिखा जाता है अगला वर्ण है इ, इसे बड़ी इ भी कहते हैं, इसकी मात्रा होती है इ, इसे वर्ण के आगे की ओर लिखा जाता है इसको इंग्लिस में लिखेंगे डवल ए इ, जिसे बड़ी इ भी कहते हैं, उसे इंग्लिस में लिखते हैं इसे छोटी उ भी कहते हैं, इसकी मात्रा होती है इसे word के नीचे की ओर लिखते हैं इसे English में लिखते हैं U U को कैसे लिखते हैं? U अगला है U इसे बाड़ी U भी कहते हैं इसकी मात्रा है U इसे English में लिखेंगे Double O English में क्या लिखेंगे? Double O अगला स्वर्ण वर्ण है Rी Rी को बारा खड़ी में नहीं लिया जाता है इस बात का आप ध्यान रखेंगे Rी की मात्रा होती है Rी इसे वर्ण के नीचे की ओर लिखा जाता है इसे अंग्रेजी में लिखेंगे R I Rी Rी इसको इंग्लिस में लिखेंगे R I Rी अगला वर्ण है A A की मात्रा होती है A इसे इसे अंग्रेजी में लिखेंगे E A जिसकी मात्रा A होती है इसे वर्ण के उपर की ओर लिखते है इसे इंग्लेजी में लिखेंगे A इसे इसकी मात्रा होती है A इसे वर्ण के उपर की ओर लिखा जाता है A इसे इंग्लेजी में लिखेंगे A A A इसे इंग्लेजी में कैसे लिखेंगे A A अगला वर्ण है O O की मात्रा होती है O इसे वर्ण के आगे की ओर तथा उपर की ओर लिखा जाता है इसे इंग्लेजी में लिखेंगे O O की मात्रा होती है O इसे वर्ण के आगे की ओर और उपर की ओर लिखते है इसे इंग्लेजी में लिखेंगे A U O O को इंग्लेजी में क्या लिखेंगे A U O अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा नेश्ट अन अन की मात्रा होती है अन इसे वर्ण के ऊपर की ओर एक बिंदू के रूप में लिखते हैं इसका इंगलिस होता है एन या फिर एम अन का इंगलिस एन या एम होता है अह अह की मात्रा होती है इसे वर्ण के आगे की ओर दो बिंदूर दे कर लिखा जाता है इसे इंगलिस में लिखेंगे ए एच अह इस तरह से अह को इंगलिस में लिखेंगे ए एच अह इस तरह ये स्वन वर्ण के इंगलिस नाम हैं इसे चलिए एक बार एक साथ पढ़ते हैं A-A-A-A-A-E-I-E-E-U-U-O-R-I-R-E-A-E-A-I-A-O-O-O-A-U-O A-N-A-N या फिर A-M-A-A-H-A इस तरह ये स्वर्ण वर्ण के इंग्लिस नाम है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करियेगा इसे सीखने के बाद आप आसानी से इंग्लिस बोलना और पर ना सीख सकते हैं इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल study with योग माया को सब्सक्राइब और उसे विजिट करना ना भूले